अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आपकी? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। और आज के इस वीडियो में keratin treatment, जो brazilian keratin treatment है नट्स का, उसका कंप्लीट ट्यूटोरियल सीखने वाले हैं। और आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि हम आज हम प्रोफेशनल वे जो है वो आपको बताएंगे कि कैसे आप एक बिल्कुल हेल्दी स्ट्रॉन्ग वेव वाला जो बाल होता है, कर्ली जो बाल होता है, ठीक है, हैवी लेंथी जो बाल होता है, उस पर किस तरीके से ब्राज़ीलियन keratin करेंगे जो लॉन्ग लास्टिंग आपके बालों को जो है वो स्ट्रेटनिंग दे, ठीक है, स्मूथनिंग दे, स्ट्रेटनिंग दे, ठीक है। तो इसको आप स्मूथनिंग और स्ट्रेटनिंग ट्रीटमेंट भी कह सकते हैं। तो आज काम करेंगे नट्स के brazilian keratin treatment पे, ठीक है। सबसे पहले क्योंकि बाल बहुत ज़्यादा वेवी है, बहुत ज़्यादा कर्ली हेयर है, इस तरह का जो बाल होता है वो आम जो स्ट्रेटनर होता है उससे कभी भी स्ट्रेट नहीं हो पाता है, ठीक है। तो इसके लिए डिफरेंट टाइप के स्ट्रेटनर्स की आपको जो है वो ज़रूरत होती है। जैसे कि हम इस टाइम एम क्यू का स्ट्रेटनर यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। एक दोनों ही हमारे पास एम क्यू ही के स्ट्रेटनर है। एक हमारे पास थोड़ा सा पहले का वर्जन है, यानी कि पहले का आर्टिकल है, और एक अभी न्यू ही आर्टिकल जो है वो इंट्रोड्यूस हुआ है। तो दोनों एम ही एम क्यू ही के जो है वो स्ट्रेटनर है। और ये टाइटेनियम प्लेट्स वाले जो स्ट्रेटनर होते हैं ये वो वाले स्ट्रेटनर हैं, ठीक है, क्योंकि ये हमारे बालों में एक्स्ट्रा शाइन लाते हैं, ठीक है। तो इसका जो टेम्परेचर होता है वो भी तकरीबन 450 तक जाता है। तो जो keratin की जाती है उसके लिए बेस्ट जो है वो स्ट्रेटनर है। तो सबसे पहले बालों को जो है वो स्ट्रेट करने करेंगे हम इन स्ट्रेटनर्स की मदद से, ताकि जब हम अगला प्रोसेस करें तो हमारे लिए आसानी हो जाए, ठीक है। जब बाल पहले से स्ट्रेट होगा, अगर हम जैसा आपको बाल नज़र आ रहा है, ठीक है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग वे वाला जो बाल नज़र आ रहा है, अगर हम इस पर डायरेक्ट आप अपने प्रोडक्ट को अप्लाई करते हैं और उसके बाद जो है वो इसके ऊपर हम आ, आ, जो है वो स्ट्रेटनिंग करते हैं, तो मे भी हो सकता है कि हमें बहुत आ, मुश्किल रहता, बहुत प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता, हो सकता है हमारा प्रोडक्ट प्रॉपर तौर पर हर बाल तक नहीं पहुंच पाता। और बालों को जो है वो बहुत अच्छे से स्ट्रेट कर लेने के बाद जो है हम इसके ऊपर अपने प्रोडक्ट को अप्लाई करेंगे और फिर अगेन फिर से इसके ऊपर जो है वो स्ट्रेटनिंग करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा क्लाइंट है इन्हें जो है हम दो प्रोसेस, केमिकल प्रोसेस से गुजारने वाले हैं। यानी पहले हम इनके बालों पे keratin करेंगे आज के इस वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में इन्हीं बालों पे हाईलाइट्स करेंगे। और यहाँ पे आप देख रहे हैं मेरे बेटे उसामा को, जो कि आज के इस वीडियो में हमारी हेल्प कर रहा है, ठीक है, और साथ ही आसमा भी इनकी हेल्प कर रही हैं। और बाकायदा तौर पर जो है वो सारे बालों को जो है वो स्ट्रेट किया जा रहा है। काफ़ी ज़्यादा मुश्किल रहता है ये मरहला, जब स्ट्रेटनिंग का के मराहल से बाल गुजर रहे होते हैं तो काफ़ी ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा आपको एक ग्रिप होनी चाहिए आपके हाथ में, बालों को खींच के आपको स्ट्रेट करना है। और ये हमारी फिनिशिंग लुक है।
बाल बहुत वेवी था और अब स्ट्रेट होने के बाद जो है वो इस तरह का आपको नज़र आ रहा है, ठीक है। अब क्या करेंगे, हम अपना नट्स का जो brazilian keratin है इससे हम बालों पर जो है वो अप्लाई करेंगे, बारीक बारीक सेक्शन लेंगे और बालों को जो है वो इस तरह से इस प्रोडक्ट को अप्लाई करेंगे कि प्रॉपर सारा बालों पर यानी कि रूट से लेंथ तक जो है वो आपके बालों में प्रोडक्ट को जो है वो यानी कि लगाना चाहिए। ये नहीं है कि आप कहीं पे प्रोडक्ट आपका पहुंचे और कहीं पे नहीं पहुंचे। अगर आपका प्रोडक्ट सही तरीके से अप्लाई नहीं होगा तो मे भी हो सकता है कि आपका रिजल्ट जहाँ पे प्रोडक्ट नहीं लगे वहाँ से बाल जो है वैसे ही वेवी हो जाएं, ठीक है। थोड़ा थोड़ा प्रोडक्ट आप सारे बालों पे जो है वो टच करेंगे और उसे बहुत अच्छे से जो है वो कॉम्ब की हेल्प से और अपने हाथों की हेल्प से जो है वो अच्छे से ब्लेंड कर देंगे। अगर आपके बालों में कल जैसा कि अभी आपने देखा है कि बहुत ही ज़्यादा वेव था बालों में, तो ऐसे बालों पर आपको प्रोडक्ट कुछ थोड़ी ज़्यादा लगानी है, ठीक है। यानी कि अगर हाँ इस यही हमारा बाल ट्रीटेड होता या हमारा बाल जो है वो लाइट होता, उसमें कर्ल होता, तो हम इस प्रोडक्ट को बहुत ज़्यादा अप्लाई नहीं करते। लेकिन क्योंकि आज के इस मरहले में हमारे क्लाइंट के हेयर्स बहुत ज़्यादा वेवी है, बहुत ज़्यादा जो है फूला हुआ बाल है, ठीक है, तो इसको बिल्कुल अच्छे से स्ट्रेट कर लेने के लिए जो है हम अच्छा सा प्रोडक्ट जो है यानी कि मॉइस्चर देंगे अपने बालों को। इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल बारीक बारीक स्टेप लेंगे, ठीक है। और स्टेप लेने के बाद जो है प्रोडक्ट यानी कि नट्स का keratin यूज़ कर रहे हैं, इसे हम जो है वो रूट से लेंथ तक जो है वो अप्लाई करेंगे और अच्छे से जो है वो ब्लेंड करेंगे। सेक्शनिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपने जो भी काम करना है सेक्शनिंग के साथ करना है, प्रोफेशनल वे के साथ करना है। अच्छा, बहुत सारे हम हमारे बिगनर्स के या हमारे घरों में रहने वाले लेडीज़ की जो है वो कॉल्स आती हैं कि क्या वो ये इस ट्रीटमेंट को घर में कर सकती हैं। तो ये एक प्रोफेशनल जो है यानी कि ट्रीटमेंट होता है। अगर किसी सैलून से कराएंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है, क्योंकि इसमें एक तो ये कि आपको किस तरह का बॉल है, बाल है आपका, किस तरह का जो है आपको इसमें प्रोडक्ट यूज़ करना है, स्ट्रेटनर कितना करना है, कितना उसका टेम्परेचर होना चाहिए, तो इन सब बालों बातों को मद्देनज़र रख सकता है एक प्रोफेशनल, ठीक है। घर में रहकर अगर आप वीडियो देख भी लेते हैं तो मे भी हो सकता है कि आप उस तरीके से अपने बालों को जो है वो स्ट्रेट ना कर पाएँ जो कि एक प्रोफेशनल जो है वो कर सकता है, ठीक है। वैसे भी आप देखें कि हम लोगों ने इनकी वॉशिंग जो है वो करवा दी है, ठीक है। स्ट्रेटनिंग के बाद इनका कर्ल जो है प्रोडक्ट लगाने के बाद जो है वो इनका प्रोडक्ट रिजल्ट जो है वो ये था। आप फिर से अगेन जो है वो स्ट्रेटनिंग करेंगे और स्ट्रेटनर हम इस बार फिर से एम क्यू ब्रांड ही का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। बिल्कुल बारीक बारीक सेक्शन लेने और इस दफ़ा हमारी जो स्ट्रेटनिंग है बहुत परफेक्ट होनी चाहिए क्योंकि हमारे क्लाइंट के हेयर्स जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग और वेवी बाल हैं, ठीक है। तो इसको आपने बिल्कुल बारीक सेक्शन लेना है और आज के इस वीडियो में आपको सिखाना है कि आपको स्ट्रेटनिंग करने का तरीका भी जो है आना चाहिए, ठीक है। एक प्रॉपर तौर पे ग्रिप देखें। अब यहाँ आपको नज़र आ रहा होगा कि कुछ मेल्स जो हैं वो बालों को स्ट्रेट कर रहे हैं, क्योंकि मेल्स के हाथों में जो है वो जान कुछ ज़्यादा होती है, ठीक है, और वो इस काम को इजीली कर सकते हैं, इसलिए ज़्यादातर हेयर का काम जो है मेल ही कर कर रहे होते हैं। मैं ये नहीं कहती कि लेडीज़ नहीं कर पाती हैं, लेकिन मेल्स के लिए ज़्यादा ईजी रहता है, क्योंकि आपको बहुत खींच के और बहुत ज़्यादा टाइट हाथों के साथ जो है वो स्ट्रेटनिंग करना होती है, और स्ट्रेटनिंग बिल्कुल बारीक बारीक सेक्शंस में जो है वो लेके करना होती है। और आप बिलीव करें कि इसको प्रोसेस की जो टाइमिंग होती है वो दो से तीन घंटे भी हो जाती है, जितनी लेंथ आपको जो है वो दिखाई जा रही है, इसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम जो है वो लग रहा होता है, ठीक है। बाकायदा तौर पे दो दो तीन तीन बंदे मिलकर जो है वो स्ट्रेटनिंग कर रहे होते हैं, ठीक है, कोई आगे से पीछे से अलहदा अलहदा, और एक एक जो हमारी लेयर होती है इसको कम से कम जो है वो सात आठ दस बार भी किया जाता है, जब तक बालों में मॉइस्चर नहीं आना शुरू हो जाता है, ठीक है। बाल बिल्कुल स्ट्रेट नहीं हो जाता, फील नहीं हो जाता कि बाल जो है वो रूट से लेकर एंड तक बिल्कुल अच्छे से स्ट्रेट आगे हो गए हैं, कहीं पर बल नज़र नहीं आ रहा है, तब तक जो है वो आपको बालों को स्ट्रेट करना है। लेकिन स्ट्रेटनिंग के लिए भी आपको इस चीज़ को मद्देनज़र रखना है कि बाल अगर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो आपको ज़्यादा स्ट्रेटनिंग करनी है, लेकिन इस लेकिन दूसरी सूरत में अगर आपका बाल जो है वीक है या पहले से डाई हुआ है तो आपको अपने स्ट्रेटनर के टेम्परेचर को भी जो है वो कम कर लेना होगा और उतना ज़्यादा स्ट्रेट नहीं करना होगा, फिर दो तीन बार करना ही काफ़ी होता है, ठीक है जी। तो स्टेप बाय स्टेप हमारी स्ट्रेटनिंग जो है वो चल रही है, ठीक है। और स्ट्रेटनिंग पूरे बालों पर यानी कि फ्रंट से बैक तक, फ्रंट पर तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी आपको स्ट्रेटनिंग करनी है, कहीं पर कोई वेव नहीं रहना चाहिए। बहुत अच्छे तरीके से आपने बालों को स्टेप बाय स्टेप जो है वो स्ट्रेट करते चले जाना है। इसके लिए जो है वो आपको दो तीन घंटे मैंने पहले भी बताया लग जा लग सकते हैं। और ये देखें कि हमारी स्ट्रेटनिंग जो है वो इस तरह से परफेक्ट होनी चाहिए कि कहीं पर भी आपको देखें वेव नज़र नहीं आ रहा और एक एक्स्ट्रा शाइन और बड़ा स्मूथ सा आपको जो है वो बाल नज़र आ रहा है, ठीक है। अभी हम इसकी फिनिशिंग लुक आप लोगों के साथ शेयर करते हैं इनकी वॉशिंग के बाद, ठीक है। तो वॉशिंग आपने किस तरह से करवानी है keratin, यानी कि अभी हम लोगों ने बालों पे keratin किया है और और अभी हम इसको जो है वो वॉश कराएंगे। उसका तरीका ये है कि सबसे पहले अपने बालों को जो है वो अच्छे से आप गीला कर लेंगे, ठीक है। गीला कर लेने के बाद जो है अभी आपने इसमें शैम्पू को यूज़ नहीं करना है। जस्ट हमारे पास जो है जिस ब्रांड का हम लोगों ने जो है वो फेल्प्स का हम लोगों ने यूज़ किया है keratin, उसी ब्रांड का हमारे पास मास्क होता है, ठीक है। तो मास्क जो है वो हम इस तरीके से इन, इन्हें यूज़ कराएंगे। पहले अच्छे से बालों से जो है वो इस जो हमारी ट्रीटमेंट है, जो क्रीम है उसको निकालेंगे और उसके बाद जो है वो मास्क अप्लाई करेंगे। जैसे शैम्पू अप्लाई किया जाता है सेम उसी मेथड के साथ जो है हम मास्क अप्लाई करेंगे, ठीक है। और इसको थोड़ा थोड़ा सा जो है वो रब करते हुए प्रोडक्ट को जो है वो अपने बालों से अच्छे से निकाल देंगे। इस तरीके से जो है वो आपने निकालना है प्रोडक्ट को, ठीक है। और इस तरह से आपने जो है वो बैक की तरफ अपने बालों को लेके जाना है और इस तरह से लाइट लाइट सा जो है वो मसाज करते हुए प्रोडक्ट प्रोडक्ट आप अपने बालों से अच्छे से जो है वो निकाल देनी है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हमने सीखा कि हम किस तरीके से keratin जो है वो कर सकते हैं, आप प्रॉपर तौर पर स्ट्रेटनिंग कर सकते हैं।
जो कि कम से कम सिक्स टू एट मंथ आपके बालों को स्ट्रेट कर जो है वो रखेगी, ठीक है। अगेन फिर से हम थोड़ा सा मास्क लेंगे, ठीक है, और इससे भी हम थोड़ी थोड़ी लेयर्स में जो है वो इस तरीके से अप्लाई करेंगे और जितनी भी बालों में टेंगल्स वगैरह है उसको रिमूव करेंगे। स्मूथ स्मूथली स्मूथली अपने बालों में जो है वो इसको अप्लाई करेंगे। और वैसे भी ये मास्क आपको keratin के बाद अपने पास रखना होगा ताकि आप हर आठ दिन बाद दस दिन बाद जो है वो इस मास्क को अपने बालों पर अप्लाई करें ताकि आपकी जो keratin की होती है वो बिल्कुल प्रॉपर तौर पर जो है वो आपको रिजल्ट दे, ठीक है। और साथ ही नट्स ही का आपको keratin keratin जो है शैम्पू और कंडीशनर भी अपनी रेगुलर रूटीन में रखना होता है ताकि इसके रिजल्ट को आपको रिजल्ट जो है वो आपको लॉन्ग लास्टिंग जो है वो मिल सके, ठीक है। अगर आप प्रॉपर तौर पर जो जो भी आपको बताया जाता है उसी उसी गाइडेंस के मुताबिक अपने बालों को जो है वो एहतियात करते हैं, यानी कि उन्हीं प्रोडक्ट्स को यूज़ करते हैं जो कि आपको बताए जाते हैं, तो इसका रिज़ल्ट जो है वो वो वन ईयर तक भी जो है वो जा सकता है, ठीक है। बालों को हमने फिफ्टीन मिनट के लिए छोड़ दिया है और अब हमारी फिनिशिंग लुक जो है वो आप देखें, स्ट्रेटनिंग के बाद का रिज़ल्ट जो है ये आप लोगों के सामने आया है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। दुआ में हमेशा याद रखिएगा। इसके साथ ही आप मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।